अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर रजिस्टर कंट्रोलर क्रिएट करेंगे और उसके लिए राउट भी हमको क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक राउट की फाइल क्रिएट करेंगे, जैसे हमने टेस्ट के लिए किया था। अब एक्चुअल में हम यूजर के लिए करेंगे और इसका नाम मैं जो है अलग रखता हूँ, जैसे कि इसमें हमारे पास लॉगिन रजिस्टर रहेगा, इसीलिए हम इसका नाम रखेंगे ऑथ। सो ऑथ से हमको थोड़ा आइडिया रहता है, इसमें कुछ ना कुछ ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड राउट्स है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे auth routes.js और इसमें सबसे पहले हम एक्सप्रेस को इंपोर्ट करेंगे। So const express equal to require of express, express को हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। इसके बाद में हम राउटर ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। So const router equal to, फिर एक्सप्रेस का यूज करना है, एक्सप्रेस, उसके अंदर हमारे पास होता है राउटर फंक्शन, इसको कॉल कर देंगे और नीचे हम इसको एक्सपोर्ट भी कर देंगे। सो आप लिखेंगे module dot exports equal to router, तो हमारे राउट्स यहाँ पर एक्सपोर्ट भी हो जाएंगे और साथ ही में मैं कमेंट भी बना देता हूँ राउट्स। इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले राउट क्रिएट करेंगे रजिस्टर के लिए, तो आपको लिखना है राउटर, फिर उसके बाद में मेथड रहेगा पोस्ट, उसके बाद में यूआरएल पैटर्न, तो इसका नाम मैं रखता हूँ रजिस्टर और उसके बाद में कंट्रोलर फंक्शन। तो आप यहाँ पर डायरेक्टली कॉलबैक फंक्शन भी क्रिएट कर सकते हैं या फिर बेस्ट प्रैक्टिस है, आप जो है कंट्रोलर फाइल के अंदर एक न्यू फाइल बनाएं, सेम ऑथ कंट्रोलर के नाम से मैं बना देता हूँ ऑथ कंट्रोलर.js और इसके अंदर एक फंक्शन बना देंगे कॉन्स्ट और सेम नाम रखता हूँ मैं रजिस्टर कंट्रोलर। तो इससे हमको थोड़ा आइडिया रहेगा, ये रहेगा एरो फंक्शन। सो सिंपली आप अभी ब्लैंक एरो फंक्शन बना ले, साथ ही में इसको एक्सपोर्ट कर देंगे module dot exports equal to, फिर ऑब्जेक्ट की शक्ल में हम भेजेंगे क्योंकि हमारे पास इसमें मल्टीपल फंक्शंस भी हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक्सपोर्ट कर देता हूँ रजिस्टर कंट्रोलर को, सेव। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको यूज करेंगे। तो इस रजिस्टर के बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे रजिस्टर कंट्रोलर। देखिए सजेशन आपको शो करेगा। सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, ये फाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगी। देख सकते हैं आप। सेव कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पर हमारा राउट्स का फाइल सेव हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ऑथ कंट्रोलर में काम करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो फंक्शन है इसको जो है एसिंक कर लेंगे ताकि हम इसमें अवेट कर पाए। आप चाहे तो then chain block भी यूज कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा हार्ड होता है वो, और एसिंक का वेट सिंटैक्स थोड़ा सा इजी पड़ता है। अब ये कॉलबैक फंक्शन है, इसीलिए रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स हम इसमें रिसीव करेंगे और इसके अंदर अच्छे से जो है एरर और रिस्पॉन्स को हैंडल कर पाए, इसीलिए हम ट्राई कैच ब्लॉक का यूज करते हैं। तो आप भी इसमें यूज कर सकते हैं ट्राई कैच ब्लॉक। कैच के अंदर हम क्या करेंगे, सिंपली console.log कर देंगे, जो भी एरर है उसको एज it is print करा दो। उसके बाद में हम यहाँ पर रिस्पॉन्स भी सेंड कर देंगे res.status status of 500 internal server error, और फिर सेंड का यूज करेंगे और इसके अंदर ऑब्जेक्ट को पास करा देंगे। सबसे पहले एक मैसेज मैं ऐड कर देता हूँ और इसमें हम लिख सकते हैं एरर इन Register API।
और उससे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर सक्सेस का केस जो है ना फॉल्स कर देता हूँ। बुलियन वैल्यू मैं यहाँ पर ऐड करूंगा सक्सेस फॉल्स, और उसके साथ में जो भी एरर है ना, और एरर को भी हम क्या करेंगे यहाँ पे पास करा देंगे। सो एरर, जो भी एरर ऑब्जेक्ट है वो भी हम क्या करेंगे एक बार चेक कर लेंगे हमारे डेवलपर्स टूल में। उसके बाद में हम क्या करेंगे, ट्राई के अंदर सबसे पहले अवेट करेंगे और एक मैं वेरिएबल बना देता हूँ क्योंकि हम रिस्पॉन्स भी रिसीव करेंगे ना, कॉन्स्ट रेस इक्वल टू, फिर आपको अवेट करना है। अवेट किस चीज़ का करेंगे हम, यहाँ पर हमको यूजर मॉडल का यूज करना है, तो आप लिखेंगे यूजर मॉडल। देखिए आपको सजेशन शो करेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली मॉडल की फाइल भी इंपोर्ट हो जाएंगी। आपके केस में अगर नहीं होता है तो आप मैनुअली इसको इंपोर्ट करें। VS code में जो है ऑटोमेटिकली आपको सजेशन मिल जाता है जिसका आप यूज कर सकते हैं। और मैंने स्टार्ट में एक्सटेंशन भी बताया था तो आप उनका भी यूज कर सकते हैं। अब यूजर मॉडल हो गया, इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जो है एग्जिस्टिंग यूजर को फाइंड करेंगे। क्यों हमको फाइंड करना है, क्योंकि हम जो है एक ही मेल आईडी से सिर्फ एक ही यूजर को लॉगिन कराना चाहते हैं या फिर उसका अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं। इसीलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यूजर को फाइंड कर देंगे और इसको रिस्पॉन्स के बदले मैं क्या करता हूँ यूजर नाम दे देता हूँ, या फिर हम एग्जिस्टिंग यूजर नाम दे देंगे इसका, एग्जिस्टिंग यूजर। और इसमें से हम क्या करेंगे, फाइंड वन फंक्शन का यूज करेंगे, फाइंड वन, और फिर इसके अंदर ऑब्जेक्ट, और किसके बेसिस पे आपको फाइंड करना है तो ईमेल के बेस पे हम फाइंड कर लेंगे। कौन सा ईमेल, जो अभी हमने मॉडल के अंदर बनाया था ना, ये रहा ईमेल। तो इस ईमेल के बेस पे हम क्या करेंगे, इसको फाइंड करेंगे। और ये ईमेल आईडी आएगा कहाँ से, ये आएगा हमारे पास क्लाइंट में से। तो उसको कैसे एक्सेस करेंगे, उसके लिए आपको लिखना है request.body, और बॉडी के अंदर हमारे पास ईमेल की फील्ड रहेंगी, उसमें से आप इसको गेट कर लो। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर वैलिडेशन भी ऐड कर देंगे, वैलिडेशन if existing user. अगर ये एग्जिस्टिंग यूजर है तो हम क्या करेंगे, इसको यहीं से रिटर्न करा देंगे। सो आपको लिखना है रिटर्न, और उसके बाद में रिस्पॉन्स भी सेंड कर देंगे, res.status, status of 200 ही कर देते हैं इसको, यानी ओके रिक्वेस्ट है, बस यूजर जो है ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। फिर उसके बाद में सेंड कर देंगे, सक्सेस हम इसमें कर देंगे फॉल्स, और फिर एक मैसेज यहाँ पर ऐड कर देंगे, message user is already exist या फिर यूजर ऑलरेडी एग्जिस्ट, ये मैसेज हमने ऐड कर दिया और यहीं से हम रिटर्न हो गए। अगर ये भी केस नहीं है तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर यूजर को सेव कराएंगे और इसमें हमारे पास पासवर्ड भी रहेगा, तो हम क्या करेंगे पासवर्ड को हैश भी कर लेंगे। तो उसके लिए एक पैकेज आता है, मैं आपको बता देता हूँ पहले। इसको हम npm.js पे सर्च कर लेंगे, आपको लिखना है bcrypt.js, इतना लिख के आप सर्च करिए, फर्स्ट लिंक आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको लिंक मिल जाता है, इस पर क्लिक करिए। बीक्रिप्ट क्या करेगा, आपके पासवर्ड को हैश कर लेगा। यहाँ से आप पॉपुलैरिटी चेक कर सकते हैं, हर कोई जो है अपने प्रोजेक्ट में इसका यूज़ करता है। सबसे पहले इंस्टॉलेशन कमांड को कॉपी कर लेंगे और इसको कैसे यूज़ करना है, सिंपली आपको इसको इंपोर्ट करना पड़ता है और इसके बाद में नीचे हमको एक सॉल्ट क्रिएट करना पड़ता है और फिर उसके बेस पे हम पासवर्ड को हैश कर सकते हैं। इसके साथ में हमको एक कंपेयर का फंक्शन भी मिलता है जिसकी मदद से हम जो हैश कर चुके हैं पासवर्ड को उसको जो है रिट्रीव कर सकते हैं, यानी कंपेयर करके वापस से डिक्रिप्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले टर्मिनल ओपन कर लेंगे और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको पेस्ट कर देता हूँ npm i bcrypt js, इतना लिख के एंटर प्रेस करिए तो ये पैकेज आपके सर्वर में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा सा पैकेज है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। देख सकते हैं आप ये डाउनलोड भी हो चुका है। टर्मिनल मैंने क्लोज कर दिया। इसके बाद में हम क्या करेंगे, टॉप पे इसको इंपोर्ट कर देंगे, इंपोर्ट, फिर इसका नाम क्या था bcrypt, और इसको हम रिक्वायर करेंगे। और रिक्वायर करते टाइम आपको पैकेज का पूरा नाम लिखना है, तो ये है bcrypt js। Initially हमने क्या नाम लिखा है इसका, bcrypt, क्योंकि ये नेमिंग कन्वेंशन आपको फॉलो करना पड़ता है। आप पूरा भी नाम लिख सकते हैं, लेकिन बाद में कंफ्यूजन भी हो सकता है, क्योंकि इसमें दो पैकेज आता है, सिंपल bcrypt भी आएगा और bcrypt js, ये दोनों पैकेज आपको देखने मिल सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पासवर्ड को वैलिडेट कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम पासवर्ड को हैश करने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, सॉल्ट क्रिएट कर लेंगे। सबसे पहले कॉन्स्ट सॉल्ट इक्वल टू, फिर अवेट कर देंगे। अवेट किसका करना है हमको, bcrypt की मदद से हम क्या करेंगे, सॉल्ट को क्रिएट करेंगे। तो आपको लिखना है bcrypt dot gen salt, ये फंक्शन आता है। इसके अंदर हम बता सकते हैं कि कितने राउंड्स हमको चाहिए, तो हम इसमें 10 रखेंगे, जो कि एक नॉर्मल प्रैक्टिस है। जितना ज़्यादा आप इसमें राउंड्स को ऐड करेंगे उतना ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर इसको लगेंगी उस पासवर्ड को डिक्रिप्ट करने में। तो यहाँ पर हमारा सॉल्ट क्रिएट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यूज़र से पासवर्ड को भी गेट करेंगे। कैसे करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बना देंगे और इसका नाम मैं रखता हूँ हैश पासवर्ड इक्वल टू, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो नॉर्मल पासवर्ड अपने पास आने वाला है ना, उसको इससे रिप्लेस कर देंगे। कैसे, सबसे पहले अवेट कर लीजिए। अवेट किस चीज़ का करना है, अगेन bcrypt का हम यूज करेंगे, तो आपको लिखना है bcrypt। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर हैश का फंक्शन यूज कर लेंगे, हैश, और इसके अंदर आपको सबसे पहले जो है प्लेन पासवर्ड को ऐड करना है। तो request.body में से हम क्या करेंगे, प्लेन पासवर्ड को गेट करेंगे, तो आपको लिखना है request.body.password, और उसके बाद में आपको सॉल्ट यहाँ पर बताना पड़ता है। तो देखिए सॉल्ट हमारे पास ऑलरेडी एक वेरिएबल के अंदर स्टोर है, तो डायरेक्टली हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पासवर्ड हैश हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, जैसे ये हैश हो जाता है ना, तो हमारे नॉर्मल पासवर्ड को इससे रिप्लेस कर लेंगे। सो request.body.password, इसको हम क्या करेंगे, हैश पासवर्ड से रिप्लेस कर लेंगे। तो आपको कुछ इस तरीके से इसको ऐड कर देना है। हमारा पासवर्ड यहाँ पर हैश हो चुका है। मैं यहाँ पर कमेंट भी बना देता हूँ, हैश पासवर्ड। यहाँ पर हमारा पासवर्ड हैश हो चुका है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, रेस्ट डेटा को एक्सेस करेंगे, यानी जो भी डेटा अब हम बात का रिसीव करेंगे ना, उसको हमको सेव कराना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक वेरिएबल बनाएंगे कॉन्स्ट, और उसको यूजर के नाम से एक वेरिएबल हमने बना दिया। इसके अंदर हम क्या करेंगे, उसको स्टोर करा देंगे। कैसे स्टोर कराएंगे, हम क्या करेंगे, न्यू यहाँ पर यूजर मॉडल क्रिएट करेंगे। सो न्यू फंक्शन आपको लिखना है, यहाँ पे हम लिखेंगे न्यू यूजर मॉडल, और इसके अंदर क्या करेंगे हम, जो भी हमारे पास request.body में डेटा है उसकी मदद से न्यू यूजर को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे आप लिखेंगे request.body, आप जो है न्यू यूजर मॉडल के अंदर ऐड कर देंगे।
इसके बाद में हमको क्या करना है, डेटा को सेव भी कराना है। कैसे कराएंगे, हम यहाँ पर अवेट कर लेंगे और हमारे पास है यूज़र, यूज़र को हमको सिंपली सेव कराना है। तो आप लिखेंगे सेव फंक्शन, इसको कॉल कर दीजिए, आपका यूज़र सेव हो जाएगा। इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ से रिटर्न हो जाएंगे रिस्पॉन्स के साथ में res dot status, status of 201 यानी समथिंग हैज बीन क्रिएटेड। उसके बाद में यहाँ पर सेंड फंक्शन यूज़ करेंगे और इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले सक्सेस को कर देंगे ट्रू, क्योंकि यहाँ पर ओके रिक्वेस्ट है। और फिर एक मैसेज भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे यूज़र क्रिएटेड, या फिर रजिस्टर कर देते हैं यूज़र रजिस्टर्ड सक्सेसफुली। और आप चाहे तो पूरा यूज़र भी यहाँ पर पास करा सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी खास ज़रूरत हमको नहीं पड़ती है। इसमें से मैं यूज़र को रिमूव कर देता हूँ अभी फिलहाल के लिए। सेव कर लेते हैं इसको। और कोई तो भी एरर है अपने पास, रिटीआर पे हम इसको चेक कर लेंगे कहाँ पर है, बीक्रिप्ट इक्वल टू, अच्छा इंपोर्ट हमने लिख दिया गलती से, देखिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट सिंटैक्स की आदत है इसीलिए जो है थोड़ा सा दिक्कत होगी। ये है कॉन्स्ट, क्योंकि ES5 देख रहे हैं ना। अब सेव करते हैं तो देखिए परफेक्टली ये ऑटो सेव में कुछ इस तरीके से फॉर्मेट हो चुका है। अब इसको हम जो है टेस्ट कर लेंगे पोस्टमैन टूल में, लेकिन उससे पहले हमको इसको server.js की फाइल में ऐड भी करना है ताकि इसको पता रहे कि हमको जो है ऑथ राउट्स को एक्सेस करना है। तो चलते सर्वर में, और यहाँ पर हमने टेस्ट के लिए किया था, देख सकते हैं आप सेम उसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, ऑथ के लिए करेंगे। ऑथ के लिए भी सेम बना लेंगे। तो आपको लिखना है app.use of और इसके अंदर URL राउट हमको ऐड करना है। नेमिंग कन्वेंशन हम फॉलो करते हैं /api/v1/auth और इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर रिक्वायर कर देंगे हमारे फाइल को, कौन से फाइल को, ऑथ राउट को। तो यहाँ पे आपको उसका पाथ ऐड करना है डॉट स्लैश, फिर हमारे पास है राउट्स का फोल्डर, उसके अंदर हमारे पास है ऑथ राउट .js लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। सेव कर लेते हैं इसको और हमारे सर्वर को एक बार रन कर देंगे। सो टर्मिनल, न्यू टर्मिनल, यहाँ से मैं क्या करता हूँ, हमारी एप्लीकेशन को रन कर देता हूँ, npm run server. तो यहाँ पे हमारी एप्लीकेशन रन हो चुकी है, देख सकते हैं आप, और सक्सेसफुली डेटाबेस से भी कनेक्ट हो चुकी है। और साथ ही में आप क्या करें, MongoDB compass को भी ओपन करके रखें ताकि जब यूज़र रजिस्टर हो तो हम उसको चेक कर पाएँ। तो मैं यहाँ से कॉम्पास को ओपन कर लेता हूँ, MongoDB compass open कर लेते हैं इसको। और आपका जो कनेक्शन स्ट्रिंग है जो आपने .env के अंदर भी ऐड किया होगा उससे आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे मेन पेज शो करता है ना, तो यहाँ पे आप उसको पेस्ट कर लें। मैं ऑलरेडी MongoDB use करता हूँ तो मेरे पास रिसेंट में भी है, तो मैं यहाँ से कनेक्ट हो जाता हूँ डायरेक्टली। तो हम यहाँ पर क्लस्टर पर कनेक्ट हो चुके हैं, न्यू डेटाबेस हमारे पास क्रिएट हो चुका है ब्लड बैंक। इस पर क्लिक करेंगे तो यूजर का एक कलेक्शन है, अभी ये एम्प्टी है, देख सकते हैं आप 00 रिकॉर्ड्स यहाँ पर शो कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, पोस्टमैन टूल में जाएंगे। तो आप पोस्टमैन टूल को ओपन करिए। I hope ये सारी चीज़ें आपने जो है डाउनलोड करके रखा होगा। और यहाँ पर थोड़ा सा थीम आपको डिफरेंट देखने मिल सकता है, तो सिंपली आप सेटिंग में जाके भी इसको चेंज कर सकते हैं। मेन सेटिंग पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे थीम के अंदर, देख सकते हैं आप। मैंने डार्क थीम यहाँ पर सेलेक्ट किया है, थोड़ा बहुत कस्टमाइज किया है, आप अपने हिसाब से भी इसको कर सकते हैं, कुछ इतना हार्ड नहीं है।
अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर न्यू रिक्वेस्ट बनाएंगे, प्लस पर क्लिक करिए, हमारा मेथड रहेगा पोस्ट और उसके बाद में हमारा URL हमको लिखना है HTTP localhost। और यहाँ पर बहुत से सजेशन मेरे पास शो कर रहा है क्योंकि ऑलरेडी मैं यूज़ करता हूँ इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन शो कर रहा है। मैं इनमें से एक पे क्लिक कर देता हूँ और इसको जो है मॉडिफाई कर देता हूँ। हमारा URL कैसा रहेगा, http://localhost port 888, उसके बाद में /api/v1/, फिर उसके बाद में ऑथ है, फिर उसके बाद में रजिस्टर। तो ये हमारा एंड पॉइंट है। इसके बाद में आपको बॉडी पर क्लिक करना है, फिर रॉ डेटा और उसके बाद में टेक्स्ट के बदले आप यहाँ पर जेसन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको जेसन डेटा बनाना है। सबसे पहले हमारे पास है रोल, रोल में हम क्या करेंगे, इसका रखेंगे यूजर। उसके बाद में हमारे पास रहेगा नेम, नेम में हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर देंगे, कोई भी नेम आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं सेम यूज कर लेता हूँ techinfoyt, और इस नेम को भी आप स्ट्रिंग के अंदर ऐड कर लें क्योंकि पोस्टमैन में हम कर रहे हैं ना, तो नेम कुछ इस तरीके से हमको प्रोवाइड करना पड़ता है। स्ट्रिंग के अंदर हमको की वैल्यू पेयर्स जो है प्रोवाइड करना पड़ता है। नेम के बाद हमारे पास है ईमेल, और ईमेल आप कोई भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर सेम नाम से रखता हूँ techinfoyt@gmail.com। उसके बाद में हमारे पास है पासवर्ड, पासवर्ड भी आपको ऐड करना है। जो जो चीज़ें आपने मॉडल में ऐड की थी और रिक्वायर किया था ना, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर यूज़ करना है। पासवर्ड में हम कुछ भी लिख सकते हैं, 123456 कर देता हूँ फिलहाल के लिए, बाद में और हम इसको सिक्योर कर सकते हैं। और मैं क्या करता हूँ, देखिए एक और चेंज कर देता हूँ, हम यूज़र को भी एज it is print करा के चेक कर लेंगे। और ऑथ कंट्रोलर में हम क्या करेंगे, यूज़र को भी प्रिंट करा के चेक कर लेंगे, क्योंकि अभी हम पोस्टमैन में देख रहे हैं, तो मैं डायरेक्टली यूज़र को भी प्रिंट करा देता हूँ ताकि हमको पता चले कौन सा यूज़र क्रिएट हुआ है। तो यहाँ पे यूज़र, और हम इसको डेटाबेस में भी क्रॉस चेक जरूर करेंगे। चलते वापस पोस्टमैन में, तो नेम हो गया, ईमेल, पासवर्ड, और उसके बाद में फिर था हमारे पास एड्रेस। एड्रेस के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं, मुंबई इंडिया। उसके बाद में हमारे पास था फ़ोन, फ़ोन में भी आप कुछ भी लिख सकते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। और क्या चीज़ थी, एक बार मैं मॉडल चेक कर लेता हूँ, user model, email, password, website भी था, तो वेबसाइट भी आप चाहें तो ऑप्शनल है ना, इसकी ज़रूरत नहीं है, बाद में हम देखेंगे। हॉस्पिटल नेम नहीं है और ये ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं है, तो ये भी हमको लिखने की ज़रूरत नहीं है। नेम है, रोल है, अच्छा इतना काफ़ी है। अब मैं जो है सेंड पर क्लिक करके चेक कर लेता हूँ। अगर सब कुछ सही रहा तो हमको सक्सेस रिस्पॉन्स देखने मिलेगा, अगर नहीं रहा तो फिर एरर हमको यहाँ पर देखने मिल सकता है। सेंड पर क्लिक करता हूँ तो देखिए सक्सेस ट्रू, और मैसेज भी यहाँ पर मिल चुका है, यूज़र रजिस्टर्ड सक्सेसफुली, और यूज़र का ऑब्जेक्ट भी अपने पास आ रहा है। और इसमें देखिए पासवर्ड अब हमारा हैश हो चुका है। अगर हमको इसको रिट्रीव करना है तो हमको कंपेयर फंक्शन कॉल करना पड़ेगा, तभी ये पासवर्ड जो है डिक्रिप्ट होगा। इसको डेटाबेस में भी चेक कर लेंगे। चलते हैं MongoDB compass पर। देखिए अभी इनिशियली कोई भी डेटा अपने पास शो नहीं कर रहा है। जैसे रिफ्रेश करूंगा तो देखिए एक डॉक्यूमेंट हमारे पास क्रिएट हो चुका है। तो सक्सेसफुली हमारा रजिस्टर फंक्शन काम कर रहा है। इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, लॉगिन फंक्शन पर काम करेंगे।